Hello everyone, welcome back to my channel विधि की पाठशाला और मैं हूं डॉक्टर VATSLA SHARMA। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं SOCIOLOGICAL SCHOOL के एक बहुत ही फेमस जर्मन जूरिस्ट इहरिंग की थ्योरी को। देखिए, इहरिंग का पूरा नाम है रुडोल्फ वॉन इहरिंग और इनका बर्थ 1818 में हुआ था। और ये कहा जाता है कि ये अपने टाइम पीरियड यानी कि नाइनटीन सेंचुरी में जर्मनी के सबसे ज्यादा नॉलेजेबल इनको जूरिस्ट कहा गया है। और SOCIOLOGICAL SCHOOL में इनका इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि सर फ्रीडमैन ने तो इनको father of modern sociological jurisprudence कहा है, यानी कि इनको आधुनिक समाजशास्त्रीय विचारधारा का जनक कहा जाता है। इहरिंग ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट, बहुत सारे फेमस वर्क अपने पब्लिश किए हैं, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट हैं the spirit of Roman law, the struggle for law, law as a means to an end. देखिए, जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि जो इहरिंग है वो SOCIOLOGICAL SCHOOL के सपोर्टर हैं और हम सभी जानते हैं कि जब SOCIOLOGICAL SCHOOL की बात आती है तो सोसाइटी और लॉ के बीच में रिलेशंस को वहां पर बताया जाता है। और ये कहा गया कि that law is a purpose for the social progress, यानी कि विधि सामाजिक प्रगति का एक साधन है, उसके लिए एक, उसका एक उद्देश्य है। जो सर इहरिंग की थ्योरी है उस थ्योरी का मेन जो नेम है वो इंटरेस्ट थ्योरी है, लेकिन उस थ्योरी को थ्योरी ऑफ सोशल इंटरेस्ट के नाम से भी, सोशल यूटिलिटेरियन थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है। देखिए, अब यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं इंटरेस्ट थ्योरी की, तो इसका मतलब हमें ये क्लियर हो गया है कि इहरिंग ने इंटरेस्ट के बारे में बताया है। अब जब इंटरेस्ट की बात आती है तो what is the meaning of interest here, तो उन्होंने बेंथम से इंस्पायर होकर के ही कहा कि इंटरेस्ट का मतलब होता है लोगों को प्लेजर पहुंचाना और लोगों के पेन को रिमूव करना, यानी कि जिससे लोगों को सुख पहुंचे और जिससे लोगों का दुख दूर हो, वास्तव में वही हित होता है। लेकिन अब जब इस हित की बात करते हैं तो देखिए, हित भी कई प्रकार का होता है, राज्य का हित, व्यक्तिगत हित, सामाजिक हित। अब ये जब कई प्रकार के इंटरेस्ट होंगे तो नेचुरल सी बात है कि इन इंटरेस्ट में क्लैश भी होगा। तो वहीं पर देखिए, इहरिंग ने कहा कि जो लॉ का जो मेन पर्पस है वो क्या है, वो इंटरेस्ट का प्रोटेक्शन करना ही है और वेरियस इंटरेस्ट के बीच में बैलेंस को मेंटेन करना ही लॉ का मेन पर्पस आ जाता है।
इहरिंग का कहना था कि जो इंटरेस्ट है वो मेनली वो दो प्रकार के इंटरेस्ट के बारे में जब बताते हैं कि individual interest and sociological interest, तो वो कहते हैं कि जब इंडिविजुअल इंटरेस्ट में यूनिफॉर्मिटी आती है, एक रूपता आती है, तो वो सोशल इंटरेस्ट के फॉर्म में आ जाते हैं और इंडिविजुअल इंटरेस्ट की जगह सोशल इंटरेस्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो कहीं ना कहीं यदि इन दोनों तरह के इंटरेस्ट में क्लैश होता है तो वहां पर सोशल इंटरेस्ट को हमेशा उनका प्रोटेक्शन किया जाना चाहिए, और यदि उसके बाद में भी कोई इंडिविजुअल इंटरेस्ट की बात कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसको पनिशमेंट यानी कि राज्य की शक्ति के द्वारा उसको पनिशमेंट भी मिलना चाहिए। मतलब यहाँ पर इहरिंग का कहने का मतलब ये है कि इंडिविजुअल इंटरेस्ट और सोशल इंटरेस्ट के बीच में जो बैलेंस बन सकता है वो रिवार्ड के थ्रू और कोअर्सन के थ्रू, इन दोनों के बेस पर ही जो दोनों तरह के इंटरेस्ट में एक सामंजस्य या तालमेल बिठाया जा सकता है। तो देखिए, जैसे कि इंटरेस्ट, सॉरी, जैसे कि इहरिंग सोशल पर्पस की बात कर रहे हैं, सोशल इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इनके विचार किसे इंस्पायर्ड हुए लगते हैं? यहाँ पर देखिए बेंथम से। हम सभी जानते हैं कि जेरेमी बेंथम ने कहीं ना कहीं पब्लिक वेलफेयर की बात की है, अपनी पेन एंड प्लेजर की थ्योरी को दिया है। लेकिन वहीं पर साथ ही साथ जब ये कहते हैं कि यदि कोई व्यक्ति इंडिविजुअल इंटरेस्ट की बात कर रहा है या सोशल इंटरेस्ट में डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा है तो उसको राज्य की शक्ति के द्वारा उसको कोअर्सन यानी कि उसको कहीं ना कहीं पनिशमेंट भी उसको मिलना चाहिए। तो इसका मतलब इनका सिद्धांत ऑस्टिन की थ्योरी से भी इंस्पायर्ड है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि इहरिंग के विचार कहीं ना कहीं ऑस्टिन और बेंथम से इंस्पायर्ड है, पर इसका ये मतलब नहीं है कि इहरिंग पूरी तरीके से इनके विचारों से सहमत थे। इहरिंग ने जो ऑस्टिन की जो पॉजिटिव थ्योरी है उसका भी क्रिटिसिज्म किया। उन्होंने जो बैंथम की जो इंडिविजुअलिस्ट थ्योरी है यानी कि व्यक्तिवादी संबंधी जो सिद्धांत है उसकी भी आलोचना की। साथ ही साथ उन्होंने हर्बर्ट स्पेंसर की जो इवोल्यूशन थ्योरी है उसकी भी आलोचना की, क्योंकि उन्हें लगता था कि इन तीनों की जो थ्योरी है वो कहीं ना कहीं सोशल रियलिटी से जो अलग जाती है, यानी कि सामाजिक वास्तविकताओं से अलग हैं। अब देखिए, जब हम बात करते हैं कि इहरिंग के अकॉर्डिंग लॉ क्या है, तो इहरिंग ने कहा कि that law is the sum total of the condition of life, यानी कि कहीं ना कहीं सामाजिक जीवन की दशाओं का एक ऐसा योग है जिसे कि राज्य की शक्ति के द्वारा बाहरी व्यवस्थाओं के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है।
और ये जो लॉ है वो क्या है? Law is a coercion organised in a set form by the state, यानी कि कहीं ना कहीं पनिशमेंट की बात, यानी कि राज्य की शक्ति के द्वारा वो पनिशमेंट की बात भी कर रहे हैं। और उन्होंने ये तक कहा था कि यदि राज्य विधि का पालन ना करवा पाए, मतलब जो भी विधि है, राज्य जो विधि बना रहा है वो विधि में यदि पनिशमेंट ना हो, यानी कि जिस के थ्रू सोसाइटी के इंटरेस्ट का प्रोटेक्शन ना हो सके, तो वो किस तरीके से होगा? वो a fire which does not burn, यानी कि एक ऐसी अग्नि जो कि जलती नहीं है, a light which does not shine, और एक ऐसा प्रकाश जिसकी रोशनी नहीं होती। तो मतलब क्या हो जाएगा, यदि हम कोअर्सन को हटा दें तो वहां पर लॉ कैसा हो जाएगा कि कहने को तो लॉ है, लेकिन उसी तरीके से कि जिसका कोई मेन पर्पस नहीं फुलफिल हो रहा, यानी कि यदि हम देखिए वही अग्नि की बात करें, लेकिन जो कि बर्न नहीं हो रही है, या जो कि हमारी, हम जब लाइट की बात कर रहे हैं जो शाइन नहीं हो रही है, तो जिस तरीके से उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक उसी तरीके से यदि स्टेट की पावर नहीं होगी और वहां पर कोअर्सन नहीं होगा, वहां पर पनिशमेंट की बात नहीं होगी, तो कहीं ना कहीं विधिक नियमों का भी कोई मतलब नहीं बनता है। यदि हम इहरिंग की थ्योरी को कंक्लूजन करते हुए जब इसके मेन मेन पॉइंट की बात करते हैं तो देखिए कुछ पॉइंट्स हमारे सामने निकल करके आते हैं कि according to Ihering law is result of constant struggle. किस तरीके से? जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि कई तरह के इंटरेस्ट हो सकते हैं और उन इंटरेस्ट में क्लैशेस भी हो सकते हैं, तो कहीं ना कहीं लॉ क्या है, लॉ एक स्ट्रगल का ही रिजल्ट है, यानी कि जितने भी इंटरेस्ट हैं उनके बीच के क्लैशेस को जब ये दूर कर रहा है तो ये एक स्ट्रगल का ही रिजल्ट आ जाता है। Then law is to serve a social purpose. यहाँ पर देखिए इंडिविजुअल की बात नहीं आ रही है, यहाँ पर क्या आ रहा है, लॉ का मेन काम क्या है, सोशल पर्पस को फुलफिल करना। Then law alone is not a means to control the society. केवल विधि ही समाज को नियंत्रित नहीं कर रही है। जैसे कि हम बात कर सकते हैं कि किसी भी जगह के क्या परिस्थितियां हैं, कहीं पर कुछ मॉरल वैल्यूज की भी बात आ सकती है, कहीं पर हम बात कर सकते हैं कि कैसा क्लाइमेट है, कैसी जलवायु है, तो बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं जो कि लॉ के साथ-साथ सोसाइटी को कंट्रोल करने में सपोर्ट करते हैं।
तो देखा जाए तो ये जितने भी जो पॉइंट्स हैं, ये सारे इहरिंग की थ्योरी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाते हैं। और हम इन्हीं सब चीज़ों के अकॉर्डिंग देखें तो मेन इहरिंग का कहना क्या था कि जो लॉ बना है, वो इंटरेस्ट का प्रोटेक्शन करने के लिए बना हुआ है, इंटरेस्ट के क्लैशेस को दूर करने के लिए बना हुआ है। इहरिंग का SOCIOLOGICAL SCHOOL में बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है, पर इसके बाद भी इनके कुछ पॉइंट्स पर इनकी थ्योरी की क्रिटिसिज्म भी हुई है। तो देखिए उसमें मेन मेन पॉइंट क्या है। पहला तो जो लोग इनकी थ्योरी को क्रिटिसाइज करते हैं उनका कहना यह था कि that he pointed the problem but does not come with solution, यानी कि जो किसी भी राज्य के अंदर जितने भी प्रकार के हित हैं उनके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है, उन कॉन्फ्लिक्ट की प्रॉब्लम के बारे में तो इहरिंग पॉइंट आउट कर रहे हैं, बट उनका सॉल्यूशन क्या होगा उसके बारे में वो नहीं बता रहे। और साथ ही साथ बहुत सारे जूरिस्ट का ये भी कहना था कि law in fact protect will and not the purpose, यानी कि जब इहरिंग ने सोशल पर्पस की बात की है तो वहीं पर बहुत सारे लोगों ने कहा कि विधि विल का प्रोटेक्शन करती है, पर्पस का प्रोटेक्शन नहीं करती। लेकिन इसके बाद में भी यदि हम इहरिंग के कंट्रीब्यूशन की बात करें तो SOCIOLOGICAL SCHOOL में इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्होंने इंटरेस्ट के क्लैशेस को दूर करते हुए सोशल इंटरेस्ट के प्रोटेक्शन की बात की। और जब हम बात करते हैं SOCIOLOGICAL SCHOOL में सर डीन रॉस्को पाउंड की थ्योरी, सोशल इंजीनियरिंग थ्योरी जो है, तो सर डीन रॉस्को पाउंड ने भी अपनी जो थ्योरी है वो इहरिंग के विचारों से ही इंस्पायर्ड होकर के दी है। तो आशा करती हूँ कि आपको इहरिंग की INTEREST THEORY अच्छे से क्लियर हो गई होगी। और यदि आपको, अ, कुछ भी डाउट्स हैं या आप कुछ भी मुझसे जानना चाहते हैं तो आप मुझे मेरी ईमेल आईडी विधि की पाठशाला at the rate Gmail dot com पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.